बॉलिवुड सेलिबिटीज की दिवाली हमेशा सही सुर्खियों में रहती है दिवाली पार्टीज में शामिल होते सितारे अपनी ड्रेसेस के लिए भी बड़ी चर्चाओं में रहते हैं और लास्ट में यह भी कंक्लूजन जरू निकाला जाता है कि आखिर किसकी दिवाली पार्टी सबसे ज़्यादा ग्रेंड रही वैसे बता दे ग्रेंड पार्टीज की लिस्ट में जादातर टॉप पर रहते हैं करन जोहर, मनीश मलोत्रा, कपूर फैमली, बिग बी और बादशा शारुख खान पिछली बार कोरोना संक्रमन के चलते दिवाली कुछ जादा खास नहीं रही, लेकिन इस बार बड़े-बड़े दिगज अभिनेता और अभिनेत्रियां अपने घर पर दिवाली पार्टी होस्ट करने वाले हैं और शाम को होने वाली इस पार्टी की तैयारियां अभी से देखी जा सकती है इस साल भी शारुख खान के मननत से लेकर अमिताब बच्चन के जलसा तक शाम को काफी दिल्चस्प और खुश्नुमा नजारा देखने मिलेगा वहीं बात करें अनील कपूर की तो वे हर साल दिवाली पार्टी होस्ट करते हैं और इस बार तो उनकी दूसरी बेटी रिया कपूर की शादी के बाद पहली दिवाली है तो पार्टी भी कुछ जादा ही खास होने वाली है वहीं 2021 की दिवाली सबसे ज़ादा खास बॉलिवुड बादशा शारुक खान के लिए है और इसलिए मननत में दिवाली की धूम काफी ज़ादा है हाला कि मननत के बाहर दिवाली फैंस ने तो 28 अक्टूबर की शाम आरेम खान की रिहाई पधी मना ली थी और उसके बाद 2 नवंबर को बाश्चा ने अपना जनम दिन मनाया था बेटे की जमानत का गिफ्ट जो उने मिला था वहीं आज मननत की दिवाली का सभी को बेसबरिस इंतिजार है और इंतिजार है उस पिक्चर का जो वे अपनी फैंमिली के साथ दिवाली के खास मौके पर पोस्ट करने वाले है खेर बात करते हैं एक खास कपल की तो उनकी दिवाली उनकी बेटी ने खास मना दी है दरसल अनुशका शर्मा और विराट कहली की बेटी वामिका का इस बार पहला दिवाली सेलिब्रेशन है अनुशका ने अब तक अपनी बेटी का चहरा लोगों को नहीं दिखाया है ऐसे में उम्मीद है कि आज शाम की दिवाली पूजा की तस्वीरों में वामिका भी नजर आने वाली है वही कपूर्स की दिवाली काफी रॉयल होती है और इस बार तो तैमूर के भाई और करिना सेफ के छोटे बेटे जहांगिर का भी ये पहला दिवाली सेलिब्रेशन है पार्टी तो होगी ही वैसे बड़ी ही खुबसूरत फैमली है करिना और सेफ अलिखान की खेर आप किस स्टार की दिवाली पार्टी का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा इसी के साथ आप सभी को दिवाक्ट इंडिया परिवार की और से दिवाली की धेरोशिप कामना है